हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका Rajgraphic Gyan में स्वागत है। जैसा कि अभी मैं आपको Illustrator और इनडिज़ाइन के ट्यूटोरियल के बारे में कंटिन्यू बता रहा हूँ, आज मैं आपको Illustrator के कुछ टॉपिक्स के बारे में बता रहा हूँ जो कि आपको हर डिजाइनिंग में आपको यूज़ करनी पड़ेगी, जिसका नाम है अलाइन Alignment. जैसे कि आपको पता है बिना Alignment के कोई हमारी डिज़ाइन बन ही नहीं सकती। उसी के लिए मैं आज आपको Illustrator में बताने जा रहा हूँ, हम किसी भी ऑब्जेक्ट को या किसी भी टेक्स्ट को या कोई भी चीज़ हो उसका Alignment कैसे करते हैं। उसी के लिए आज मैं शुरू कर रहा हूँ Alignment Object in Illustrator। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, एक हम केवल न्यू पेज ले लेते हैं। जनरली हमने क्या है, न्यू डॉक्यूमेंट में ए फोर लिया, जो भी साइज साइज चाहिए आप ले सकते हैं। यहाँ से हमने क्या किया, एक न्यू डॉक्यूमेंट ले लिया। चलिए मैं शुरू करता हूँ Alignment. Alignment हम क्या करते हैं, जब जब भी कोई ऑब्जेक्ट होता है, टेक्स्ट होता है, कुछ भी होता है, हम Alignment उसी की करते हैं। Alignment का मतलब मतलब होता है हम किसी चीज़ के रख के सेंटर रखना, लेफ्ट रखना, राइट रखना, टॉप रखना, बॉटम रखना, यही Alignment होता है हमारा। या फिर क्या होता है, किसी भी ऑब्जेक्ट के साथ अलाइन करना। सबसे पहले हम शुरू करते हैं Alignment. जनरली Alignment होता क्या मैं आपको बता दूं। Alignment हमारी दो तरह की होती है। एक तो हमारा जो आप पेज देख रहे हैं, पेज Illustrator में हम पेज को बोलते हैं आर्ट बोर्ड। एक तो इसके अकॉर्डिंग होती है, हम किसी भी ऑब्जेक्ट को सपोज हमने क्या किया, एक मान लो कि हमने यहाँ क्या किया, एक स्क्वायर ले लिया। चलिए इसका मैं कलर चेंज कर कुछ भी कर देता हूँ। अभी मैं इसको सब कुछ बंद रखता हूँ। मान लो कि स्क्वायर ले लिया, हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। और पीछे जो हमारा पेज दिख रहा है ये हमारा आर्ट बोर्ड है। एक तो हम इससे अलाइन करते हैं, चाहे तो हम इसके टॉप से अलाइन कर सकते हैं, बॉटम से, लेफ्ट से, राइट से, सेंटर से। और दूसरी चीज़ हमारी क्या होती है, सिलेक्शन। सिलेक्शन के लिए हमें क्या होगा, मिनिमम हमारे दो ऑब्जेक्ट होने चाहिए। जैसे एक ऑब्जेक्ट ये हो गया और एक ऑब्जेक्ट हमारा दो हो गया। हम मिनिमम दो ऑब्जेक्ट से हम क्या करते हैं, सिलेक्शन करते हैं। तो ये हमारा होता है Alignment बाय सिलेक्शन। एक होते हैं हमारे artboard selection, align to artboard, और दूसरा होता है Align to Selection. और जो तीसरा हमारा होता है वो वो होता है ये, इस दोनों के साथ हम की ऑब्जेक्ट मान के सिलेक्शन को करते हैं हम। चलिए एक एक करके आपको तीनों के बारे में बताता हूँ। Align to artboard, align to selection और Align to Key Object. हमारे तीन होते हैं Alignment के, तो वो कैसे करते हैं उसके लिए मैं चलो बताता हूँ। तो Alignment में भी क्या होता है, हमारा दो तरह के होते हैं। एक तो हम पेज से करते हैं, एक क्या करते हैं ऑब्जेक्ट से करते हैं। और तीसरा क्या होता है, हम किसी चीज़ को मेन ऑब्जेक्ट मान के करते हैं, तो होता है हमारा Align to Key Object. चलिए एक इस तरह मैं आपको कर करके बताता हूँ स्टार्टिंग से कैसा होगा। ये वीडियो हमारी थोड़ी लंबी होने वाली है, अगर आप इस वीडियो पर अच्छी तरह आप लास्ट तक देखेंगे आपको अच्छी तरह समझ में आ जाएगा हम Alignment का यूज़ कैसे करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए हम Alignment करते कैसे हैं। तो हमने क्या करते हैं, सबसे पहले एक कोई भी ऑब्जेक्ट ले लिया, या एक्चुअली मैं आपको न्यू से बता रहा हूँ, अगर आप डिज़ाइन स्टार्ट कर चुके तो अपने एक ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। सबसे पहले हम क्या किया, ऑब्जेक्ट ले लिया और सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, हम ढूंढते हैं Alignment हम करेंगे कैसे। तो उसके लिए क्या, आपको कहीं भी यहाँ नहीं दिख रहा है Alignment कैसे होगी। उसके लिए क्या करेंगे, आप विंडो में आएंगे, यहाँ नीचे देखेंगे आप अलाइन, ये आपका अलाइन है, इसका शॉर्टकट होता है शिफ्ट एफ सेवन। आप चाहे तो यहाँ से भी क्लिक करके ये खोल सकते हैं और या फिर आप कीबोर्ड से शिफ्ट प्लस एफ सेवन दबा के भी ये ओपन कर सकते हैं। तो हमने क्या किया, यहाँ पे विंडो में गए, अलाइन पे क्लिक किया या शिफ्ट एफ सेवन दबा के खोल लिया। आप जैसे देखिए यहाँ पे अलाइन हमारा खुलेगा, लेकिन ये हमारे ये कंप्लीट ओपन नहीं है, इसके अंदर कुछ हमारी चीज़ें जो छुपी हुई है। उसके लिए क्या करना है, आपको टॉप के राइट में जाना है, यहाँ आपको छोटी सी पॉपअप दिखेगी, इस पर क्लिक करें और शो ऑप्शन पे आप क्लिक कर दें। जैसा कि मैंने आपको बताया, कोने में जाएं और शो ऑप्शन पे क्लिक कर दें। अगर हाइड करना है तो हाइड ऑप्शन पे क्लिक करें, जब हाइड करेंगे तो अंदर चली जाएगी और जब इस पर क्लिक कर शो ऑप्शन करेंगे तो खुल जाएगी। तो सबसे पहले आपको बताने जा रहा हूँ Align to Artboard, मतलब पेज के साथ Alignment हम इसका कैसे करेंगे। तो हमने क्या किया, ऑब्जेक्ट पे क्लिक किया और यहाँ देखिए जैसे ही आप क्या करेंगे, यहाँ पे यहाँ यहाँ आएंगे Align to, Align to मतलब किससे अलाइन करना है। तो यहाँ पे आप आएंगे राइट बॉटम में, यहाँ पे एक ड्रॉप डाउन एरो दिखेगी, इस पर जब क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन दिखेंगे, align to selection, align to key object, align to art board. ये तीन ऑप्शन होते हैं। जैसा कि आपने शुरू में बताया था मैंने आपको, हम इस तीन टॉपिक के बारे में बात करेंगे, Align to Selection के बारे में, Align to Key Object के बारे में और Align to Artboard के बारे में। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं align to art board. Align to art board में क्या होता है, हमें सिंगल ऑब्जेक्ट के साथ ही कर सकते हैं। तो अभी हम क्या चाहे, ये हमारा ऑब्जेक्ट है और हमने यहाँ से क्या करें, align to art board select कर लिया। हम चाहते हैं कि हमारा जो ऑब्जेक्ट है आर्ट बोर्ड के टॉप से और लेफ्ट से हो जाए। तो इसके लिए क्या हमारा जो यहाँ Align to Object देख रहे हैं, यहाँ पे इतने सारे ऑप्शन दे रखे हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, ये हमारे अलाइन के ऑप्शन है। अब और जो बाकी नीचे डिस्ट्रीब्यूशन है और इन ये वाले हैं, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। पहले हम ऊपर वाले कॉलम इसके बारे में हम बात कर रहे हैं, रो के बारे में। तो सबसे पहले क्या है हमारा Align to Object, इसमें हम क्या देखते हैं, सबसे पहले आप देखोगे हॉरिजॉन्टल अलाइन लेफ्ट, और उसके बाद क्या है हमारा horizontal align centre, next horizontal align right, इसका वर्टिकल अलाइन टॉप, उसके बाद वर्टिकल अलाइन सेंटर और वर्टिकल अलाइन बॉटम। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए हमारा क्या हॉरिजॉन्टल क्या होता है, वर्टिकल क्या होता है। हमारा जो लेफ्ट से राइट की तरफ हम जाते हैं ये हमारा तो हॉरिजॉन्टल, और वर्टिकल क्या होता है हमारा टॉप से बॉटम की तरफ जाते हैं वो होता है हमारा वर्टिकल। तो सबसे पहले शुरू करते हैं हम यहाँ से हॉरिजॉन्टल से। तो हमने इस ऑब्जेक्ट पे क्लिक किया और सबसे पहले वाला देखिए आप क्या दिखा रहा है, हॉरिजॉन्टल, हॉरिजॉन्टल अलाइन लेफ्ट। हम जैसे इस पर क्लिक करेंगे हॉरिजॉन्टल की तरफ से ये लेफ्ट चली जाएगी, मतलब लेफ्ट टू राइट की तरफ से हमारा लेफ्ट हो जाएगा। दूसरा हमारा क्या है यहाँ पे हॉरिजॉन्टल सेंटर, तो ये क्या करेगा हमारा आर्ट बोर्ड के सेंटर में आ जाएगा। नेक्स्ट आप देखेंगे यहाँ पे क्या हॉरिजॉन्टल अलाइन राइट, हमारा क्या आर्ट बोर्ड के राइट में आ गया। तो ये हमारा था और यहाँ हॉरिजॉन्टल में लेफ्ट हो गया, यहाँ आपका सेंटर था और यहाँ आपका राइट हो गया। इस तीनों से आप क्या कर सकते हैं, इससे लेफ्ट कर सकते हैं, इससे आप सेंटर कर सकते हैं और इससे आप हॉरिजॉन्टल अलाइन राइट कर सकते हैं। अब हम आते हैं यहाँ पे तीन वर्टिकल दिए हुए हैं।
तो यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे वर्टिकल अलाइन टॉप, जैसे इस पर क्लिक करेंगे देखिए क्या है, टॉप से अलाइन कर देगा। और यहाँ पे क्या है, वर्टिकल अलाइन सेंटर, ये क्या करे सेंटर कर देगा। और यहाँ देखिए वर्टिकल अलाइन बॉटम, ये बॉटम कर देगा। इस तरह से क्या कर सकते हैं आप, हॉरिजॉन्टल करना तो इस तीनों का यूज़ कर सकते हैं, लेफ्ट, सेंटर और राइट। और वर्टिकल करना यहाँ से वर्टिकल टॉप, वर्टिकल सेंटर और वर्टिकल बॉटम। लेकिन अब मेन चीज़ क्या आ गई, हमें, हम चाहते हैं इस हमारे पेज का सेंटर में आ जाए, ये जो हमारा ऑब्जेक्ट है ये हमारे पेज के एकदम सेंटर में आ जाए। तो उसके लिए क्या करना है आपको, सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे आपको हॉरिजॉन्टल अलाइन सेंटर इस पर क्लिक करना है। इससे क्या हो गया, हमारा ऑब्जेक्ट जो लेफ्ट टू राइट था उससे सेंटर आ गया। और दूसरा हम क्या करेंगे, यहाँ से जो हमारा वर्टिकल अलाइन सेंटर था उसमें दबा दिए, तो उससे क्या हो गया, हमारा वर्टिकल भी सेंटर हो गया और हमारा हॉरिजॉन्टल भी सेंटर हो गया। सिंपली मैं बता रहा हूँ, जो हमारा ये ऑब्जेक्ट था, हम कोई भी चीज़ हमारा सेंटर कब आता है, पूरे पेज का सेंटर क्या था, लेफ्ट हमारा हॉरिजॉन्टल भी सेंटर होना चाहिए और वर्टिकल भी सेंटर होना चाहिए, तभी वो हमारा पेज का या बोले आर्ट बोर्ड का सेंटर में आ सकता है। इसलिए हमने क्या किया था, यहाँ से हॉरिजॉन्टल अलाइन सेंटर किया, उसके बाद हमने क्या किया, हॉरिजॉन्टल अलाइन हमने वर्टिकल किया, तो उससे क्या हो गया, लेफ्ट से भी सेंटर हो गया और वर्टिकल भी सेंटर हो गया, जिससे हमारा ये पूरा था ये हमारा चारों तरफ से सेंटर हो गया। ये तो हो गया हमारा आर्ट बोर्ड के थ्रू सिंगल ऑब्जेक्ट को हम Alignment कैसे करते हैं, left left centre right, top centre bottom और पेज के सेंटर में। अब हम स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट। ये तो हमारा था Align to Artboard. अब उसके बाद देखते हैं Align to Selection. तो हमारा Align to Selection के क्या होना चाहिए, उसके लिए मिनिमम हमारे दो ऑब्जेक्ट होने चाहिए और मैक्सिमम की कोई लिमिट नहीं, जितनी भी हो सकती है। चलिए हम करते क्या, हम दो ले लेते हैं, एक इसको ले लिया, एक इसी की हमने कीबोर्ड से कॉपी कर ली और इसका कलर हम चेंज कर देते हैं। अब देखिए क्या होता है, हमारा क्या एक ऑब्जेक्ट ये है, दूसरा ऑब्जेक्ट ये है। हम चाहते हैं ये जो दोनों ऑब्जेक्ट एक दूसरे से Alignment हो जाए, तो हमने क्या किया, यहाँ से कीबोर्ड से बाहर से, सॉरी माउस की से हमने इसको बाहर से सिलेक्शन ले लिया। अब हम क्या किया, यहाँ पे हमने क्लिक किया Align to Selection. हमेशा आपको याद रखना, अगर आर्ट बोर्ड से करेंगे तो आर्ट बोर्ड का Alignment लेगा और सिलेक्शन पे क्लिक करेंगे तो एक दूसरे का सिलेक्शन कर लेगा, हम मतलब एक दूसरे का। तो अब हम क्या चाहते हैं, सेम सेम प्रोसेस वही है, बस आपका ये है हमारा जो सिलेक्टेड ऑब्जेक्ट है उसके अकॉर्डिंग ये Alignment करेगा। अब हमने क्या किया, दोनों को सिलेक्ट किया। पहला क्या आपको हॉरिजॉन्टल अलाइन लेफ्ट, ये क्या किया, हमारा जो ऑब्जेक्ट था लेफ्ट अलाइन हो गया। अब ये देखिए, अब हमने इसको किया क्या, थोड़ा खिसका देता हूँ और दोनों को सेलेक्ट कर लिया। अब क्या करें, जो सिलेक्टेड ऑब्जेक्ट था, अब देखिए हॉरिजॉन्टल अलाइन सेंटर, वो क्या करे एक दूसरे के सेंटर कर देगा। अब मैं थोड़ा खिसकाता हूँ, दोबारा से लेता हूँ। अब देखिए नेक्स्ट क्या है, हॉरिजॉन्टल अलाइन राइट, ये क्या करेगा हमारा राइट वाले ऑब्जेक्ट से इसको अलाइन कर देगा। अब देखिए ये तो हमारा हो गया हॉरिजॉन्टली। अब मैं वर्टिकली की बात कर रहा हूँ, ये देखिए हमने दो ऑब्जेक्ट लिए। अब देखिए यहाँ पे क्या है आपका वर्टिकल अलाइन टॉप। अब क्या करेगा, दोनों ऑब्जेक्ट को टॉप से अलाइन कर देगा, हमारा जो ऊपर वाला ऑब्जेक्ट था उससे करेगा। अब हम अनडू किए और देखिए हम दोनों को सेलेक्ट किए। अब क्या नेक्स्ट है आपका वर्टिकल अलाइन सेंटर। अब क्या करेगा, दोनों ऑब्जेक्ट के जो दोनों ऑब्जेक्ट है उसका सेंटर से इसको अलाइन कर देगा ये।
अब देखिए क्या हम इसको थोड़ा खिसका देते हैं। अब क्या नेक्स्ट वाला आपका ये बोल रहा है आपका वर्टिकल अलाइन बॉटम, जो हमारा बॉटम है उसके बॉटम से ये अलाइन कर देगा। ये देखिए क्या क्या बॉटम से अलाइन कर दिया। इस तरह इसने क्या किया, हमारा जो हमारे सेलेक्टेड ऑब्जेक्ट थे उस सेलेक्टेड ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग उसने अलाइन कर दिया। हमने इसको जैसा किया उसके अकॉर्डिंग इसने कर दिया। हमने बस बाहर से सिलेक्शन लिया, आपको जैसा भी अलाइन लगा, आपको हॉरिजॉन्टली चाहिए तो लेफ्ट कर दिया। चलिए फिर से अंडू करता हूँ। अगर आपको दोनों का सेंटर चाहिए तो हमने क्या किया, हॉरिजॉन्टल सेंटर कर दिया। अगर दोनों का राइट चाहिए तो हॉरिजॉन्टल राइट कर दिया। उसी सेम चीज़ आप वर्टिकली में क्या है, वर्टिकल अलाइन टॉप, टॉप से कर दिया। आप सिलेक्शन लिया, centre, vertical align centre, centre से कर दिया। आप चाहते दोनों बॉटम से हो जाते, हमने क्या किया यहाँ पे वर्टिकल अलाइन बॉटम, बॉटम से कर दिया। इस तरह आप सेलेक्टेड ऑब्जेक्ट को जैसे चाहे सेलेक्ट करके top, bottom, centre, left, centre, right, जैसे चाहे अपने अकॉर्डिंग यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, कर सकते हैं। ये तो हो गया आपका Align to Selection. अभी हम सिर्फ ऊपर वाले पे चल रहे हैं। अब इसमें क्या है, हमने हमने जो यहाँ सिलेक्शन लिया उसने क्या किया, हमारा सिस्टम तो अपनी मर्जी से फिक्स नहीं रखा। तो आप उसने क्या किया, आप सपोज हमने क्या किया, इसको यहाँ किया और हमने इसको सिलेक्शन किया और यहाँ हमने Align to Selection किया। इसने हमने क्या किया, कुछ भी किया, इसने किसी ऑब्जेक्ट को फिक्स नहीं रखा, अपने अपने मर्जी से किसने क्या किया, लेफ्ट वाले को पकड़ लिया और उसको क्या किया, उसके अकॉर्डिंग उसने अलाइनमेंट कर दी। ये तो इसको इधर रखा और हमने हम चाहते थे ये, ये क्या है, हम चाह क्या रहे हैं, हमने यहाँ सिलेक्शन ले लिया, हम चाहते हैं यार रेड की रेड को ये की ऑब्जेक्ट पकड़े उसके अकॉर्डिंग सिलेक्शन करें। लेकिन कंप्यूटर ने क्या किया, अपनी मर्जी से ग्रीन उसको जो ठीक लगेगा की ऑब्जेक्ट उसको मान लेगा और उसके अकॉर्डिंग वो क्या करेगा। अब देखिए हमने यहाँ से क्या किया, अलाइन टू टॉप, उसने ग्रीन वाले को मान के कर ली। लेकिन हम चाह क्या रहे थे, हमने सिलेक्शन किया, हम चाह रहे थे कि यार ये रेड वाले को माने उसके अकॉर्डिंग ये करे। लेकिन इसने क्या किया, हमने सपोज क्या किया, वर्टिकल अलाइन टॉप, इसने क्या किया, ग्रीन वाले को मेन ऑब्जेक्ट मान के इसको अलाइन कर दिया। लेकिन हम क्या चाह रहे थे, ये रेड ऑब्जेक्ट को फिक्स रखे और ग्रीन वाले को ये नीचे ले आए। देखिए हमने क्या हम चाह क्या रेड ऑब्जेक्ट को फिक्स रखे, ग्रीन वाले इसके अकॉर्डिंग अलाइन हो जाए। लेकिन अब क्या हो रहा है, देखिए ये बॉटम किया, उसने अपनी मर्जी से कर दिया। लेकिन हम क्या चाह रहे हैं, हम की ऑब्जेक्ट जो मेन की ऑब्जेक्ट है उसको हम डिसाइड करें किसके अकॉर्डिंग हमें करना है। तो उसी के लिए हमारा क्या होता है, यहाँ पे जो तीसरा वाला सिलेक्शन देख रहे हैं Align to Key Object, इसके लिए क्या आपको जब ये देखिए अभी आपका हाईलाइट नहीं है, तो उसके लिए क्या आपका मिनिमम दो ऑब्जेक्ट आपका वहाँ पे सिलेक्टेड होना चाहिए, तभी ये आपका align to key object high object ये आपका एक्टिव होगा। अभी देख रहे हैं हाइड है ये, हमने क्या किया यहाँ पे दोनों को हमने क्या किया, सेलेक्ट कर लिया। अब जैसे ही हमने सेलेक्ट किया, यहाँ देखिए Align to Key Object आपका क्या है, एक्टिव हो गया है। तो यही है हमारा मेन चीज़ जो हम Align to Selection के साथ करते हैं। ये जो ऊपर वाला Align to Selection था ये तो नॉर्मल ऑटोमेटिक जो होता है वो होता है, लेकिन अब ये जो हमारा Align to Key Object है, की ऑफ मतलब आप नॉर्मल आप, आप लैंग्वेज सब सरल भाषा में समझ सकते, की मतलब होता है चाबी। हमारा जो मेन चीज़ होता है, ताला हमारा किससे खुलता है, चाबी से खुलता है। तो उसी तरह क्या हम किसी चीज़ को सिलेक्शन करते हैं, हम चाहते हैं किसी चीज़ को फिक्स रखें और हमारा क्या उस उसके अकॉर्डिंग सारा काम हो। तो अब इस चीज़ में हम चा, चाह लें क्या हमारा मान लो दो ऑब्जेक्ट, हम चाहते हैं सपोज क्या हम अपने किसी को फिक्स कर लिया, सपोज हमने रेड को फिक्स कर लिया, हम चाहते हैं हमारा जो ये Alignment हो रेड को फिक्स रख के हो, हम रेड को रेड को छेड़े नहीं और उसके अदर ऑब्जेक्ट को करें। तो उसके लिए क्या किया हमने, Align to Key Object पे क्लिक किया। अब देखिए हम क्या कर रहे हैं, दो चीज़ बताता हूँ। देखिए अभी हमने क्या किया, यहाँ से हमने क्या किया, Align to Key Object लिया और रेड पे एक बार हमने लेफ्ट से माउस से क्लिक कर दी। हम जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे देखिए कि हमारा ब्लू कलर का यहाँ पे बॉन्डिंग बॉक्स बन गया है। हमारा जैसे ही किसी ऑब्जेक्ट पे हमने लेफ्ट क्लिक किया और एक रेड ब्लू कलर का बॉन्डिंग बॉक्स बन गया, इसका मतलब होता है वो ऑब्जेक्ट जो हमारा क्या है, की ऑब्जेक्ट बन गया, मतलब मेन ऑब्जेक्ट बन गया। अब जो यहाँ से हम कोई भी यहाँ से Alignment को अप्लाई करेंगे वो इसके अकॉर्डिंग होगा। अब देखिए हमने क्या किया, ब्लू बॉन्डिंग बॉक्स बन गया और हमने यहाँ से क्या किया, लेफ्ट Alignment किया। अब देखिए क्या है, हमारा जो रेड वाला एरिया जो सिलेक्टेड था की ऑब्जेक्ट, उसमें कुछ भी टच नहीं हुआ, लेकिन जो दूसरी ऑब्जेक्ट थी उसके अकॉर्डिंग आ रही है। किससे अलाइन हो रही है, रेड से अलाइन हो रही है। अब हमने अब क्या किया हमने यहाँ देखिए क्या किया, वर्टिकल अलाइन सेंटर किया, हमारा क्या उससे हो गया। अब मैं दोबारा करके दिखाता हूँ आपको। देखिए हमने क्या किया, कीबोर्ड से लेफ्ट माउस से लेफ्ट हम सेलेक्ट करके सेलेक्ट कर लिया। अब हम क्या किया, यहाँ से Align to Key Object को सेलेक्ट किया और अब आपको फिक्स करना है कि आपको इसमें की ऑब्जेक्ट किसको बनाना है, फिक्स किसको रखना है। तो अभी हमने सपोज मान लो किया कि माउस से हमने लेफ्ट बटन दबा दिया ग्रीन ग्रीन वाले पे, तो हमारा ये की ऑब्जेक्ट बन गया। अब हम क्या चाहते हैं, ये फिक्स रहे और इसके अकॉर्डिंग ये हो। तो अब देखिए हमने क्या किया, Align to Object हम क्या किया, लेफ्ट इसको किया। तब क्या देखिए ग्रीन वाला हमारा फिक्स रहा, की ऑब्जेक्ट हो गया, उसको कुछ भी नहीं छेड़ रहे हैं, बाकी जो ऑब्जेक्ट है उसके अकॉर्डिंग हो गए। ये चलिए आपको दो दो ऑब्जेक्ट से कन्फ्यूजन हो रहा है कि मैं एक ऑब्जेक्ट और ले रहा हूँ, एक और मैंने कॉपी कर ली और इसका कलर मैं कुछ और ले लेता हूँ। चलिए ये ले लिया, अब आपको कन्फ्यूजन नहीं होगी। देखिए मैं बता रहा हूँ। अब हमने क्या किया, यहाँ पे तीन ऑब्जेक्ट ले लिए, ठीक है। और इसमें आपको दिखाता हूँ Align to Key Object कैसे करते हैं। अब हम चाह क्या रहे हैं, हमारा जो ये ग्रीन वाला है, आप चाहे तो कोई भी किसी को भी की ऑब्जेक्ट मान सकते हैं। हमने क्या किया, ग्रीन वाले पर लेके एक बार माउस से लेफ्ट बटन क्लिक कर दिया, जैसे ये हमारा की ऑब्जेक्ट बन गया। अब हम चाहते क्या है, हमारा जो बाकी के दो हैं इसके अकॉर्डिंग ही आ जाए। सपोज हम चाहते हैं ये सारे इसके अकॉर्डिंग लेफ्ट हो जाए, तो हमने क्या किया यहाँ से, बस ये आपको ध्यान रखना है, यहाँ से align to key object click होना चाहिए। जैसे क्लिक होगा देखिए यहाँ पे ब्लू कलर के बाउंड्री बॉक्स बन गए, मतलब ये हमारा की ऑब्जेक्ट है। और यहाँ से हमको जो भी Alignment चाहिए, हमने अगर सपोज यहाँ लेफ्ट लिया, देखिए क्या है, ग्रीन वाला हमारा फिक्स रहा एरिया जो ऑब्जेक्ट है, बाकी उसके Alignment के अकॉर्डिंग यहाँ क्या लेफ्ट हो गए। चलिए अंडू करता हूँ, हमने दोबारा सेलेक्ट किया, यहाँ पे गए Align to Key Object किया और इस पर क्लिक कर दिया। अब देखिए हमें क्या कर रहे हैं, वर्टिकली टॉप से कर रहे हैं अलाइन। हमारा ग्रीन वाला फिक्स रहेगा, बाकी दोनों क्या उससे अलाइन टॉप से हो जाएंगे। हमने क्या किया, वर्टिकली टॉप किया। देखिए हमारा क्या हुआ, टॉप से हो गया। चलिए मैं अंडू करता हूँ। अब हम चाहते हैं, हमने क्या नॉर्मल कीबोर्ड माउस से क्या किया, लेफ्ट लेफ्ट एरो दबा के बाहर सिलेक्शन ले लिया। अब हम चाह क्या रहे हैं, हमारा जो पहले तो ग्रीन रखा था की ऑब्जेक्ट, हम चाहते हैं अब ये जो हमारा है येलो वाला, ये हमारा की ऑब्जेक्ट बन जाए। उसके लिए हमने क्या किया, Align to Key object किया। अभी देखिए की ऑब्जेक्ट आपका ये दिखा रहा है, लेकिन हमें करना है इससे, तो हम क्या करेंगे, माउस से लेफ्ट बटन इस पर दबा दिए तो हमारा ये बन गया की ऑब्जेक्ट। अब आपको जिसके अकॉर्डिंग जो भी करना है, इस येलो येलो क्या है अभी आपका की ऑब्जेक्ट ये फिक्स रहेगा। अब इसके अकॉर्डिंग जो भी करना है, अभी हम चाह रहे हैं कि सारा के इसके अकॉर्डिंग बॉटम आ जाए, तो हमने यहाँ से क्या किया, वर्टिकल अलाइन बॉटम। अब देखिए क्या है, सारा इसके अकॉर्डिंग बॉटम आ गया। चलिए अंडू करते हैं। हमने दोबारा सिलेक्शन लिया, यहाँ गए, Align to Key object किया। अभी देखिए की ऑब्जेक्ट ग्रीन है क्योंकि यहाँ पे ब्लू कलर की थिक लाइन आपको आउटसाइड दिख रही होगी। हम चाहते नहीं, हमें क्या येलो वाले को बनाना है की ऑब्जेक्ट। हमने क्या किया, माउस के लेफ्ट बटन को इस पर प्रेस किया, येलो वाले प्रेस किया। अब देखिए इसके आउटसाइड आपके ब्लू कलर की बाउंड्री बन गई, मतलब ये आपका की ऑब्जेक्ट हो गया। अब चाहते हैं इसके अकॉर्डिंग क्या है, सारा का सारा राइट Alignment हो जाता। हमने क्या किया यहाँ से, ये देखिए हॉरिजॉन्टल अलाइन राइट। अब देखिए सारा का सारा क्या हो गया, इसके अकॉर्डिंग राइट हो गया। इस तरह क्या आपके जितने भी ऑब्जेक्ट हैं, आपको अभी तो मैंने तीन ही बताया, आपको जितने रखने हैं, दो चार दस बीस पचास सौ, जितने ऑब्जेक्ट हैं आप चाहिए तो उसमें से किसी एक को आप क्या कर सकते हैं, की ऑब्जेक्ट डिफाइन कर सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग आप Alignment बाकियों का आप कर सकते हैं। ये तो हो गया आपका normal align to key object. और हमेशा ध्यान रखिए जब तक हम किसी चीज़ को सेलेक्ट नहीं करेंगे आपका ये वाला एक्टिव नहीं होगा। अगर हम इसको सिलेक्शन नहीं है तो देखिएगा ये आपका हमेशा हाइड होगा। और आपको हमेशा ध्यान रखना, अगर आपको नीचे का पैनल हाइड हो रखा है, सपोज हाइड है, तो आपको हमेशा यहाँ पे टॉप में जाके शो ऑप्शन पे क्लिक करना, जिससे आपको अलाइन टू वाला जो पोर्शन है ये आपका एक्टिव हो जाएगा। ये तो हो गया हमारा नॉर्मल Alignment, जो भी नॉर्मल था, left centre right top centre bottom, वो आपका जो भी था आर्टबोर्ड के सेंटर में Alignment था, बाकी सिलेक्शन के साथ था या की ऑब्जेक्ट बना के था। अब हम क्या है नेक्स्ट जो आपका आ रहा है डिस्ट्रीब्यूटिंग ऑब्जेक्ट। ये क्या होता है हमारा जो डिस्ट्रीब्यूटिंग होता है, डिस्ट्रीब्यूट मतलब आपको मतलब नॉर्मल सी भाषा में आपको डिस्ट्रीब्यूट का मतलब बांटना, बंटवारा करना, मतलब जो होता है बांटना। हमारे पास कई सारे ऑब्जेक्ट हैं, सपोज हमने क्या किया, कई सारे ऑब्जेक्ट ले लिए, ठीक है। हम चाह रहे हैं क्या हमारा जो स्पेसिंग है बीच का, देखिए हम नॉर्मल बताता हूँ, इसमें स्पेसिंग क्या है, कम है, इसमें ज़्यादा है, इसमें बहुत कम है। हम चाहते क्या है, हमारा जो स्पेसिंग हो वो हमारा इक्वल ले ले, हम चाहते हैं इक्वल स्पेसिंग होना चाहिए सब में। उसके लिए हमारा जो ये होता है हमारा डिस्ट्रीब्यूटिंग ऑब्जेक्ट जो हमारा होता है, इसके अकॉर्डिंग हम ये यूज़ करते हैं। इसमें भी सेम होता है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये आपका है वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूट टॉप, ये क्या है हमारा डिस्ट्रीब्यूट टॉप के अकॉर्डिंग करेगा, वो मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद vertical distribute centre, next vertical distribute bottom और next horizontal distribute left, next है आपका हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूट सेंटर, उसके बाद है हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूट राइट। चलिए मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। तो सबसे पहले आपका यहाँ पे आ रहा है वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूट टॉप। अब अब इसको मैं बता रहा हूँ इसके लिए टॉप से, तो टॉप के लिए वर्टिकल रखेंगे तो यहाँ क्या बोल रहा है आपका ये वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूट टॉप। तो आप Alignment के लिए क्या करेगा वर्टिकली, उसके लिए इस तरह तो करेगा नहीं, उसके लिए क्या ऑब्जेक्ट हमारा वर्टिकली एक के नीचे एक होना चाहिए। तो हमने चलिए हमने क्या किया, इसको रख लिया, किसी को ज़्यादा रख लिया, किसी को कम रख लिया।
अब आपको यहाँ से करना है आपको वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूटिंग टॉप। टॉप का मतलब क्या होता है, आपको टॉप वाले को मान के करेगा। चलिए हमने क्या किया, यहाँ पे क्लिक किया, शिफ्ट दबा के हमने एक एक करके सबको क्लिक कर लिया। और यहाँ पे पहला देखिए क्या होता है, आप ध्यान से देखिए, ये जो टॉप होता है, इस टॉप का मतलब होता है हमारे टॉप पार्ट को इसको फिक्स मानता है, ये ऊपर वाले को, उसके अकॉर्डिंग ये क्या करता है, ये डिस्ट्रीब्यूट करता है, मतलब बांटता है। हम जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे, आप इस, इसको भी ध्यान से देखिए और इस स्पेसिंग को भी ध्यान से देखिए। ये क्या किया आपका, या इस, इसको फिक्स रखा है इसने, और इसने क्या किया, उसके अकॉर्डिंग बीच के एरिया को डिवाइड कर दिया इक्वल, इसको जो लगा। अभी एक्चुअली क्या आपका सारा हमने क्या स्क्वायर ले रखा है, इसलिए आपको लग रहा है एक जैसा हो गया। चलिए मैं आपको क्या करता हूँ, अलग अलग साइजों के लेता हूँ। मैं एक इस साइज़ का ले लिया मैंने, दूसरे का साइज मैं चेंज कर देता हूँ, उससे आपको बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। अगर आपका स्क्वायर है तो आपका आराम से हो जाएगा। इसको अभी मैं साइड में रखता हूँ। अभी हमने क्या किया, चार साइज ले ली हमने। देखिए सबकी स्पेस, बीच की स्पेसिंग अलग अलग है, ये अलग है, ये अलग है और ये अलग है। थोड़ी सी मैं और बढ़ा देता हूँ क्लियरिटी के लिए। अब हमने क्या किया, इस पर क्लिक किया और शिफ्ट दबा के एक एक करके हमने बाकियों पे क्लिक कर दिया। और हम पहला देखते हैं हम क्या बोल रहा है, ये वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूट टॉप। ये तो Alignment जो हमारा वर्टिकल तो होगा ही होगा, लेकिन किससे होगा, टॉप से। टॉप मतलब क्या, जो हमारा ये ऊपर का ऑब्जेक्ट उसके टॉप को फिक्स कर लिया इसने। और इसको आप देखिए दबाते हैं वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूट टॉप। अब ध्यान से देखिए क्या किया इसने, इस एरिया को फिक्स रखा लेकिन बाकी के एरिया को उसके अकॉर्डिंग उसने कर दिया, लेकिन इससे क्या आपकी क्लियरिटी नहीं आई। अब दूसरा देखिए, इसको मैं अंडू कर रहा हूँ। नेक्स्ट आपका क्या है, वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूट सेंटर। अब जिसकी इसमें क्या किया, जो हमारा ऑब्जेक्ट था, हर ऑब्जेक्ट को सेंटर पॉइंट, जो बीच का पॉइंट था उसको उसने उसको पकड़ा। और इसके बाद हम जैसे ही यहाँ से दबाएंगे वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूट सेंटर, अब उसके अकॉर्डिंग इसने क्या किया, जो हमारा एरिया था उसके अकॉर्डिंग इसने किया। और नेक्स्ट आपका क्या है, वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूट बॉटम। अब उसने क्या किया, बॉटम वाले को फिक्स किया यहाँ पे, उसके अकॉर्डिंग किया। इस तरह क्या करता है वो Alignment बीच का करता है। बाकी जो आप एक्यूरेट चाह रहे हैं स्पेसिंग इक्वल, वो हमारा नीचे की तरफ आएगा, वो भी मैं बताऊंगा। उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है ये। अब हम चलते हैं नेक्स्ट, अंडू करता हूँ मैं। हमने क्या किया, अब यहाँ पे हॉरिजॉन्टल की बात करते हैं। कम ज़्यादा स्पेस रख रहा हूँ मैं, इसको ज़्यादा रख लिया, इसको कम रखा, इसको ज़्यादा रख लिया। अब हमने क्या किया, यहाँ पे इसको रख क्लिक किया, इसको किया, इसको किया और इसको किया। अभी हमारा क्या है, सारा हॉरिजॉन्टली है। अब हम आते हैं हॉरिजॉन्टल वाले पार्ट पे। अब ये क्या बोल रहा है, हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूट लेफ्ट। अब इसने क्या किया, लेफ्ट को फिक्स रखा, इस लेफ्ट के अकॉर्डिंग इसने किया। तो यहाँ देखिए इसने क्या किया, लेफ्ट के अकॉर्डिंग किया, जो इस, इस स्पेसिंग को क्या किया उसने, इक्वल किया। अब इसने क्या, नेक्स्ट आपका क्या, हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूट सेंटर, उसने क्या किया, इस चीज़ को सेंटर माना, जो हमारे बीच का पॉइंट है हर ऑब्जेक्ट का, उसको सेंटर मान के उसके अकॉर्डिंग इसने सेंटर किया।
अभी इस, इसलिए आपको पता नहीं चल रहा कि सबकी विड्थ आपकी इक्वल है। चलो मैं विड्थ आपकी कम ज़्यादा कर देता हूँ जिससे आपको पता चलेगा। चलिए अब मैं इसको सिलेक्शन ले रहा हूँ। अब इसको शुरू करते हैं स्टार्टिंग से, हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूट लेफ्ट। अब देखिए इसने लेफ्ट से किया। अब नेक्स्ट क्या है आपका हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूट सेंटर, इसने सेंटर से किया। मैक्सिमम आप क्या करेंगे, जब आप यहाँ से चाहे इधर का हो, वर्टिकल हो या, या हॉरिजॉन्टल हो, अब जब भी आप यहाँ से हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूट सेंटर या वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूट सेंटर करेंगे, उससे क्या होगा, आपका जो बीच का स्पेस है आपका एक्यूरेट आ जाएगा। अब क्या है नेक्स्ट क्या आपका हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूट राइट, राइट मतलब इस एरिया को, राइट वाला एरिया को इसने माना। जैसे अगर आपने यहाँ सिलेक्शन में देख सकते हैं, इसने राइट पे क्लिक किया हुआ है, राइट को माना। अब देखिए क्या है, इसने राइट के अकॉर्डिंग कर लिया। अगर उसमें क्या होता है आपको, इसने राइट वाले पार्ट को पकड़ा, उसके अकॉर्डिंग बीच के स्पेस को किया, लेकिन उससे क्या होगा, आपका बीच का स्पेस जो इक्वल नहीं होगा। उसने क्या ऑब्जेक्ट की विड्थ के अनुसार, अगर आप वर्टिकल है तो हाइट के अकॉर्डिंग वो स्पेस को कर देगा। चलिए अब मैं बताता हूँ नॉर्मल, जो आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। अभी देखिए हम क्या कर रहे हैं सबको, अभी Alignment में क्या करता हूँ, नॉर्मल अलाइन टू सिलेक्शन करके इसको सेंटर तो कर दूँ पहले मैं, यहाँ सेंटर कर दिया। अब देखिए क्या है यहाँ पे सबकी आपके बीच की डिस्टेंस अलग अलग है। हमने यहाँ से क्या किया, सेलेक्ट कर लिया इसको। सेलेक्ट करने के बाद क्या होता है हमारा, जो यहाँ पे देख रहे हैं आप, दो ऑप्शन आते हैं, वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूट स्पेस और एक हमारा होता है हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूट स्पेस। वर्टिकल मतलब क्या होता है, जब हमारे एक के नीचे एक ऑब्जेक्ट होते हैं, और जो हमारे क्या होता है दूसरे क्या हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूट स्पेस, जो हमारे लेफ्ट टू राइट होते हैं। तभी हमारे क्या सारे ऑब्जेक्ट क्या है, हॉरिजॉन्टल, मतलब लेफ्ट टू राइट या राइट टू लेफ्ट जो बोल रहे हैं हॉरिजॉन्टल है। अब हम ये चाहते हैं हमारा जो बीच का स्पेस है चारों का वो इक्वल हो जाए, तो उसके लिए क्या हमारे हॉरिजॉन्टल है, तो हम यहाँ से क्या करेंगे, हम हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूट स्पेस पे क्लिक कर देंगे। तो अब इससे देखिए क्या हो गया, आपका जितने भी सबके बीच के स्पेस थे वो हमारे सारे इक्वल हो गए। चलिए मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ। ये देखिए मैंने ज़्यादा स्पेस कर दिया, ये कम कर दिया, और हमने क्या किया, सबको बाहर से माउस से सिलेक्शन करके सेलेक्ट कर लिया। और हम ये अभी हमारा सारा क्या है, हमारा हॉरिजॉन्टल है, तो हमने क्या करेंगे अब इसको इक्वल स्पेसिंग के लिए हमारा सारे ऑब्जेक्ट के बीच इक्वल स्पेसिंग आ जाती है, हम यहाँ से ये करेंगे, हम हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूट स्पेस। अब देखिए हमारा जो चारों ऑब्जेक्ट के बीच की स्पेसिंग थी हमारी इक्वल हो गई है। अगर आपको मेजर करना है तो यहाँ पे मैं एक बॉक्स लगा के आपको मेजर करके दिखा देता हूँ। देखिए ये रही, इसी को हमने कॉपी कर दिया यहाँ पे। ये देखिए आपकी यहाँ की स्पेसिंग इक्वल हो गई और यहाँ भी स्पेसिंग आपकी इक्वल हो गई। तो ये होती है हमारी डिस्ट्रीब्यूटिव स्पेसिंग जो आपको आपको इक्वल चाहिए। तो अब इसी चीज़ को हम क्या कर दिए, तो हमारा हॉरिजॉन्टल था, अभी हम इसको हम वर्टिकल कर रहा हूँ।
तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, इसको सेंटर कर देता हूँ मैं। तो अभी मैं इसको सेंटर कर दिया। और अब हम क्या चाहते हैं, इसकी बीच की स्पेसिंग सबकी इक्वल हो जाए। तो हमने माउस के लेफ्ट बटन को प्रेस करके रखा और बाहर सिलेक्शन ले लिया। तो हमारे चारों क्या हो गए, हमारे सेलेक्ट हो गए। अब हमारा ऑब्जेक्ट क्या है अभी, वर्टिकली है, मतलब ऊपर नीचे है, मतलब वर्टिकली। अब हम क्या चाहते हैं, सारे ऑब्जेक्ट के बीच की जो स्पेसिंग है हमारे इक्वल हो जाए। तो हम क्या, हमारे सबसे पहले क्या देखना, वर्टिकल है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से वर्टिकल स्पेसिंग, मतलब वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूट स्पेसिंग, जैसे ही इस पर हम क्लिक करेंगे देखिए सारे ऑब्जेक्ट के बीच की स्पेसिंग आपकी इक्वल हो जाएगी। ये ये देख रहे हैं आप, सारे इक्वल हो गए। तो आपको जब भी अगर इक्वल चाहिए, अगर हॉरिजॉन्टल इक्वल चाहिए तो इस पर क्लिक करेंगे हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूट स्पेस। अगर वर्टिकली स्पेस सबकी इक्वल चाहिए तो यहाँ से हम क्लिक करेंगे वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूट स्पेस। तो ये आपका स्पेसिंग का था। तो आपका ऊपर Alignment ऑब्जेक्ट भी क्लियर हो गया। मैंने आपको सिलेक्शन के साथ क्लियर किया, की ऑब्जेक्ट के साथ क्लियर किया, जो की ऑब्जेक्ट मेन है आपको, ये आप की ऑब्जेक्ट के बारे में आप अगर आप ट्यूटोरियल देखें बहुत कम जगह है, इसके बारे में आपको दिखाया जाएगा Align to Key object कैसे यूज करते हैं। और दूसरा जो सबसे कॉमन है Align to Artboard, वो भी मैंने आपको दिखा दी। आर्ट बोर्ड मतलब पेज के Alignment कैसे करते हैं। और दूसरा आपको मैंने ये भी यहाँ पे क्लियर कर दी डिस्ट्रीब्यूटिंग सिस्टम के बारे में, वर्टिकली ऑब्जेक्ट और हॉरिजॉन्टली स्पेस को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। इस चीज़ पे आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे आपका Alignment tool उतना ज़्यादा Illustrator में आपका क्लियर होते जाएगा। आप जित हो सके इस पर जितना जितना ज़्यादा करते रहें आपका Alignment tool से आपको उस पर हैंड उसकी क्लियर होते जाएगी। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ हमारे वीडियो को ऊपर कमेंट करें, और आपको लगता है कि हमारा वीडियो दूसरों को भी दिखाए तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, लाइक करें, और हो सके तो हमारे वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।